लास्ट हमारी थ्योरी है Modigliani and Miller M M M hypothesis या theory of irrelevancy of dividend. तो जो ये थ्योरी है most important irrelevance theory of dividend, ये जो है मोदिग्लियानी एंड मिलर ने दी है। और इस थ्योरी का जो क्रक्स है वो ये कहता है कि डिविडेंड पॉलिसी जो है एक फर्म की वो पैसिव डिसीजन है। पैसिव मीन्स उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है वैल्यू ऑफ द फर्म के ऊपर। जो डिविडेंड पॉलिसी डिसीजन है ये जो है इस बात पे डिपेंड करता है कि इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ किसी फर्म के पास किस तरीके की अवेलेबल है। अगर किसी फर्म के पास सफिशिएंट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है तो वो डिविडेंड जो है पे नहीं करेगी, वो रिटेन करके रखेगी अर्निंग्स को। और अगर उसके पास इनएडिक्वेट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है, यानी कि है ही नहीं, इन इनएडिक्वेट है, नाम मात्र है, तो ऐसे में वो जो है डिविडेंड डिक्लेयर करती है। अजम्पशंस क्या है? परफेक्ट मार्केट कंपटीशन। फर्म जो है परफेक्ट मार्केट कंपटीशन में काम करती है। परफेक्ट का मतलब जहाँ पर सारी चीज़ें सबको पता होती है और सेम सेम चीज़ें जो है होती है। इन्वेस्टर जो है वो अपने रैशनली बिहेव करते हैं, इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है उनको एक दूसरे से आराम से, कोई भी ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं है, फ्लोटेशन कॉस्ट नहीं है, और मार्केट प्राइस जो है शेयर्स का वो इन्फ्लुएंस होता है कि इन्वेस्टर जो है एक दूसरे कंपनी की मार्केट प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते। इट मीन्स कि मान लीजिए एक कंपनी के शेयर सेल करने लगते हैं इन्वेस्टर, तो क्या उससे उसके प्राइस पे कोई इफेक्ट आएगा? ये नहीं आएगा, तो कोई किसी प्रकार के टैक्स नहीं है। फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी, यहाँ पर ये कह सकते हैं कि फर्म की फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी होती है जो कि चेंज नहीं होती। इसका मतलब ये है कि रिस्क कॉम्प्लेक्शन जो है फर्म का वो भी चेंज नहीं होता जब उसके पास न्यू इन्वेस्टमेंट ऑफर होते हैं कि वो रिटेन करके जो है इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर ले। नेक्स्ट है certainty of earning. Perfect certainty जो है वो रहती है अर्निंग की, फर्म को जो है फ्यूचर में भी प्रॉफिट होते रहेंगे और जो है डिविडेंड वो सर्टेनिटी के साथ देती रहेगी। अब बाद में जो है इसको सर्टेनिटी ऑफ अर्निंग को एम एफ ने जो है छोड़ दिया था कुछ टाइम बाद। पहले उन्होंने इसमें शामिल किया था अजम्पशन में, बाद में इस अजम्पशन को हटा लिया गया। अब लॉजिक क्या है एम एम अप्रोच के बीच में? देखिए जो एम एम है वो ये क्लेम करता है कि जो वैल्यू ऑफ द फर्म है डिपेंड करती है किसी फर्म की अर्निंग पे, उसका डिविडेंड डिसीजन के ऊपर कोई प्रभाव जो है वो नहीं पड़ता और ना ही शेयर होल्डर को इस बात से मतलब है कि फर्म अपनी इनकम जो है वो रिटेन करके रखती है या फिर डिविडेंड के रूप में डिस्ट्रीब्यूट करती है। ऐसे में यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि कोई जो फर्म है अगर उसके पास एडुकेट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है तो दो पॉसिबल अल्टरनेटिव जो है वो फर्म अपने लिए चूज़ कर सकती है। जब उसको अवसर नज़र आ रहे हैं या तो वो पूरा का पूरा जो अर्निंग है उसको रिटेन कर लेगी या फिर वो अवसर होने के बावजूद भी अपनी जो इनकम है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देगी शेयर होल्डर के बीच में एज ए डिविडेंड, और जितना उसको पैसा चाहिए वो उतना पैसा जो है नए शेयर इशू करके जो है इकट्ठा कर लेगी उन अवसरों को लुभाने के लिए या उन अवसरों का फ़ायदा उठाने के लिए। अब अगर फर्म पहले जो अल्टरनेट है उसको सिलेक्ट करती है कि वो अपना रिटेन करके रखेगी अर्निंग को, तो ऐसे में वो डिविडेंड जो है वो पे नहीं करेगी क्योंकि उसको पैसा चाहिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए जो न्यू प्रोजेक्ट है उसके लिए, और जबकि जो शेयर होल्डर है वो कैश चाहते हैं। अगर वो फर्म उनको डिविडेंड नहीं देगी तो वो होम डिविडेंड जो है वो क्रिएट करेंगे। होम डिविडेंड कैसे कि वो अपने कुछ शेयर हो सकता है कि मार्केट प्राइस पे शेयर कर दे और इससे जो शेयर होल्डर है उनके पास कम शेयर रह जाएँगे, और जो कि कोई नए व्यक्ति ने जिससे ख़रीदे हैं शेयर पुराने वाले से, तो एक नए व्यक्ति के हाथ में जो है कंपनी के शेयर चले जाएँगे। तो कहते हैं इस पोजीशन का ना तो शेयर होल्डर के ऊपर फ़र्क पड़ा और ना ही कंपनी के ऊपर, क्योंकि शेयर होल्डर को कैश चाहिए था हाथ में, वो उसने शेयर करके ले लिया और कंपनी की शेयर कैपिटल उतनी ही रही, क्योंकि पुराने की जगह पे एक नया शेयर होल्डर भी जो है कुछ शेयर्स के लिए वहाँ पर एंटर कर गया, यानी कि एक्सचेंज हो गया है। यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि शेयर होल्डर्स का या शेयर कैपिटल का कुछ लोगों के हाथ में। अगर फर्म दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करती है कि वो जो है डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करेगी और न्यू शेयर जो है इशू करेगी और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट वो कर देती है, तो ऐसे में शेयर होल्डर के हाथ में पैसा आ जाता है और जो फर्म की जो एसेट है यहाँ पर, यानी कि जैसे कि कैश, वो कम हो जाती है डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करने से। ऐसे में क्या होगा कि शेयर का प्राइस जो है गिर सकता है जब उसके पास अपनी ऑब्लिगेशंस की पेमेंट करने के लिए अगर कुछ नहीं है या प्रोजेक्ट में पैसा लगाने के लिए उसके पास कुछ नहीं बचता है। तो ऐसे में जो है अब जो बेनिफिट शेयर होल्डर को हुआ है डिविडेंड मिलने की वजह से, वो कंपनसेट हो जाएगा जितना कि फर्म की शेयर्स की वैल्यू गिरी है। हालाँकि जनरली ऐसा होता नहीं है, डिविडेंड जब दिया जाता है तो शेयर वैल्यू गिरने की बजाय बढ़ती ही है। तो यहाँ पर ये ये मान के चलते हैं कि जो डिविडेंड और जो रिटेनिंग है अर्निंग का, उसका जो डिसीज़न है उसके फर्म की वैल्यू के ऊपर इररिलेवेंट है, कोई फ़र्क जो है उसके ऊपर नहीं पड़ता है, चाहे वो डिविडेंड की पेमेंट करे या वो रिटेन करके रखे, क्योंकि अगर वो डिविडेंड की पेमेंट कर देगी तो जब उसको पैसे की ज़रूरत होगी वो बाहर से जो है न्यू शेयर कैपिटल इशू करेगी और पैसा जो है ले सकती है। इस अप्रोच को हम इससे इलस्ट्रेशन नंबर फाइव से जो है समझ सकते हैं। M M foam company currently has rupees fifty thousand outstanding share selling at hundred each. ठीक है, the firm expected to have a net earning of rupees four lakh and contemplating a dividend five per share के देने से विचार कर रही है। At the end of the financial year there is a proposal of the firm for new investment rupees twelve lakh का उसके पास नया प्रपोजल है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल कहते हैं कि टेन परसेंट आप अज्यूम करें और एम एम अप्रोच के अकॉर्डिंग आप वैल्यू ऑफ द फर्म जो है वो निकाल करके बताएँ। तो यहाँ पर देखिए वैल्यू ऑफ द फर्म किस तरीके से हम निकाल सकते हैं।
यहाँ पर हमें कई सारे स्टेप जो है वो फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहले स्टेप में है price per share at the end of the year, कि लास्ट में जो प्राइस होगा शेयर का, जो हंड्रेड हम बात कर रहे थे, इन्होंने दिया भी है, वो क्या हो सकता है अगर फर्म डिविडेंड पे करती है तो। डिविडेंड पे करने से तो बढ़ना चाहिए, तो इसको निकालने के लिए जो है आप किस तरीके से कैलकुलेशन करेंगे। पी जीरो, पी जीरो जो है ये existing market price of share है जो हमें दे रखा है हंड्रेड, और divided by is equal to one upon in bracket, in bracket आपका वन प्लस में के ई और फिर in bracket D one plus में पी वन। के ई आप सभी जानते हैं cost of equity capital, D one dividend paid, dividend to be received at the end of the year कितना दिया जाएगा, और पी वन मार्केट प्राइस की डिविडेंड पे करने के बाद कितना होगा। अब देखिए अगर हम इस वैल्यू को पुट करते हैं तो हंड्रेड आपको गिवन था, वन अपॉन में इन ब्रैकेट वन प्लस में ये भी आपको गिवन था K E zero point one ten, dividend कितना देने की सोच रही है फर्म ये भी गिवन था at the end of five rupees. P one, तो पी वन कुल मिला के इस इक्वेशन में हमारे पास आ गया रुपीज़ वन जीरो फाइव की। अगर डिविडेंड देती है फर्म तो प्राइस जो है बढ़ के वन जीरो फाइव हो जाएगा। अब है funds to be raised from the new issue share after fully utilising the retained earning, कि उसने कुछ भी नहीं बचाया अपने पास, सारा का सारा डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो आप फंड फर्म को जो पैसा चाहिए इन्वेस्ट करने के लिए वो न्यू शेयर इशू करेगी। उसके लिए हम जो है निकालेंगे डेल्टा एन पी वन, यानी कि अमाउंट कितना फर्म को न्यू शेयर जो है इशू करने पड़ेंगे इन्वेस्टमेंट के लिए, क्योंकि बारह लाख की इन्वेस्टमेंट उसको करनी है। तो हम यहाँ पर इसको, इस अमाउंट को डेल्टा एन पी वन को निकाल सकते हैं is equal to total amount required for investment, जो कि आई से डिनोट किया गया है, minus in bracket E earning of the firm during the year minus N D one total dividend to be paid. अब इसमें हम फॉर्मूला में फिट करेंगे कि हमने कितने शेयर, कितने अमाउंट के लिए शेयर इशू करने हैं। तो हमें पैसा चाहिए था ट्वेल्व लाख, फर्म की अर्निंग थी फोर लाख माइनस ब्रैकेट में फोर लाख, और कितना जो है उसने पे किया। अब देखिए फाइव के हिसाब से फिफ्टी पे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ पर फिर भी डेढ़ लाख रुपया फर्म के पास बचा हुआ है। तो फर्म को अब जो एडिशनल बाहर से रिक्वायरमेंट है वो है rupees ten lakh fifty thousand की। अब हमारे पास शेयर्स आ जाएंगे कि कितने एडिशनल शेयर फर्म को इशू करने पड़ेंगे। अगर फर्म के शेयर्स की वैल्यू वन जीरो फाइव हो चुकी है तो इस अमाउंट के लिए फर्म को अब यहाँ पर टेन थाउजेंड शेयर जो है वो इशू करने पड़ेंगे। अब हम निकाल सकते हैं वैल्यू ऑफ the firm.
Represented by N P O zero इससे वैल्यू ऑफ the firm हम निकाल रहे हैं। यहाँ पर आपका एन की कितना जो है आपके नंबर ऑफ शेयर थे और डेल्टा एन की कितने आपको एडिशनल चाहिए और कितना आपका पी वन आ चुका है बढ़ा हुआ प्राइस माइनस जो आपका इन्वेस्टमेंट है प्लस आपकी earning divided by K one plus K E जो आपको गिवन था। तो यहाँ इस फॉर्मूले में फिट किया तो ये आया कि वैल्यू ऑफ the firm जो है रुपीज़ फिफ्टी लाख है। तो ये फर्स्ट पोजीशन है फर्म की जब फर्म जो है डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करती है। दूसरी पोजीशन में हम देखते हैं कि क्या फर्म की वैल्यू पे फ़र्क आता है। Value of the firm when dividend are not paid, नहीं दिया डिविडेंड। तो अब देखिए यहाँ पर भी हम ये निकालेंगे कि at the end of the year firm का क्या वैल्यू होगा। तो पी जीरो आपको गिवन है, पी वन आपको पिछले फॉर्मूले की तरह ही निकालना है, वन अपॉन में ब्रैकेट में वन प्लस में K E in bracket D one plus P one. इस फॉर्मूले में आपने सारी चीज़ें जो है वो डाली। यहाँ पर डिविडेंड कुछ नहीं, जैसे हमने पिछले में पाँच रुपये लिया था, यहाँ पर कुछ नहीं है क्योंकि वो डिविडेंड दे ही नहीं रही है। तो शेयर की वैल्यू देखिए रिटेन करने से, क्योंकि फर्म के पास अवसर थे इन्वेस्टमेंट के, तो रिटेन जब किया है तो बड़ा है, पीछे जो है वो था वन जीरो फाइव, अब जो है न्यू जो शेयर का प्राइस आ रहा है वो वन जीरो फाइव की बजाय वन हंड्रेड टेन आ रहा है। Fund to be raised new issue share capital after utilising retained earning, कि उसके पास जितने भी पैसे थे वो कुछ भी नहीं उसने दिया, सारा का सारा यूज़ किया है। तो यहाँ हम देखेंगे कि कितना उसको एडिशनल जो है फंड चाहिए। तो हमने यहाँ पे देखा कि इन्वेस्टमेंट के लिए चाहिए हमें बारह लाख माइनस ई डी, कितनी अर्निंग है four lakh minus N D one, कि कितना जो है उसने डिविडेंड के रूप में डिस्ट्रीब्यूट किया अर्निंग का, कुछ भी नहीं किया। तो आठ लाख रुपए एडिशनल यहाँ पर चाहिए और आठ लाख रुपए एडिशनल की ज़रूरत हमें अगर हमारे शेयर की वैल्यू वन टेन हो चुकी है तो कितने उसके लिए शेयर इशू करने पड़ेंगे, seven two seven three approximate. Firm की वैल्यू अब हम निकाल सकते हैं, फर्म की वैल्यू को यहाँ पर एन पी जीरो से दिखा रहे हैं। फिर से वही फॉर्मूला कि हमारे पास ऑलरेडी आउटस्टैंडिंग शेयर कितने थे, कितने स्टैंडिंग शेयर थे, फिफ्टी थाउजेंड। यहाँ पर सेवन टू सेवन थ्री की बजाय इन्होंने एट लाख अपॉन में वन टेन ले लिया ताकि कैलकुलेशन में ईजी हो जाए। पी वन आपके पास था वन टेन, जो कि एकदम से देखिए अब इसको इस तरीके से लेने से वन टेन से वन टेन कैंसिल हो जाएगा, माइनस आपका था इन्वेस्टमेंट प्लस में अर्निंग। तो इसमें भी हमारी जो वैल्यू है फर्म की वो सेम ही आ रही है। यही ये कहना चाह रहे थे कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता है चाहे आप डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करें चाहे आप डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट ना करें। क्रिटिसिज्म बट इस थ्योरी की भी है, जनरली वही सारी क्रिटिसिज्म आ गई है जो कि इन्होंने माना था। अजम्पशन जैसे टैक्स इफेक्ट, इन्होंने कहा कि किसी तरीके का कोई टैक्स नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करे या अर्निंग को रिटेन करे, दोनों जो है सेम ही बात है, टैक्स तो है ही नहीं किसी तरीके का। बट ऐसा नहीं होता है, कंपनी को कोई ना कोई टैक्स की पेमेंट जो है वो हमेशा ही करनी होती है। फिर फ्लोटेशन कॉस्ट की, तो इन्होंने कहा कि कोई भी फ्लोटेशन कॉस्ट नहीं है पीछे थ्योरी में, जबकि ऐसा नहीं होता कि इंटरनल आपने पैसा अपना यूज़ खुद का करना है या बाहर से पैसा लेना है तो उसकी कोई कॉस्ट ही ना हो। जो आपके हाथ में है ठीक है, उसकी कोई कॉस्ट नहीं होगी, बट जो आप बाहर से लेंगे, अगर आप शेयर इशू करके ले रहे हैं तो वहाँ पर कुछ ना कुछ खर्चे जो है हमें करने पड़ते हैं, जैसे कि अंडर राइटिंग कमीशन अगर आप किसी से कराते हैं और ब्रोकरेज के खर्चे हो सकते हैं, यानी कि फ्लोटेशन कॉस्ट जो है वो कुछ ना कुछ यहाँ पर रहती है। और एज it is जितने के हम शेयर इशू करते हैं वो मनी हमें ऐसे के ऐसे हाथ में आ जाए ज़रूरी नहीं है। अगर आपने अंडर राइटर्स को यूज़ किया है, ब्रोकरेज को यूज़ किया है, तो कम हो जाएगी आपकी जो हाथ में पैसे आएँगे। नेक्स्ट है ट्रांजेक्शन कॉस्ट और इनकन्वीनियंस कॉस्ट। इस अप्रोच में ये भी माना गया है मैम में कि कोई ट्रांजेक्शन कॉस्ट नहीं है कैपिटल में, और ऐसा भी नहीं है। जैसे इन्होंने इसमें ये कहा था कि अगर मान लीजिए फर्म जो है डिविडेंड नहीं देती है तो ऐसे में जो शेयर होल्डर है वो खुद के हाथ में डिविडेंड क्रिएट करते हैं, कैसे शेयर्स को सेल करके। अब इतनी आसानी से शेयर्स भी सेल नहीं होते हैं कैपिटल मार्केट में, वहाँ भी कोई ना कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट हो सकती है, हो सकता है कि वो भी ब्रोकर को यूज़ करके जो है अपने शेयर सेल करे। तो ऐसे में जो इसका ये मानना था कि कोई भी ट्रांजैक्शन कॉस्ट नहीं है, तो वो ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो ये माना था कि नहीं है वो होती है, कुछ ना कुछ ट्रांजैक्शन कॉस्ट जो है वो होगी। नेक्स्ट है इंस्टीट्यूशनल रिस्ट्रिक्शंस। तो कुछ एक कंपनियों के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस होती है कि वो किस तरीके की कंपनी के शेयर्स में जो है इन्वेस्टमेंट करेगी। जैसे हमारी एलआईसी हो गई या यूटीआई हो गई, अब एलआईसी के ऊपर क्या रिस्ट्रिक्शन है कि वो उसी कंपनी के शेयर में जो है पैसा इन्वेस्ट करे जो कि कम से कम four percent including bonus dividend देती ही देती है। पिछले पाँच सालों का आप देखें या सात सालों का देखें कि कंपनी ने डिविडेंड दिया है हर बार इतना, तो, तो ही वो कर सकती है। तो इंस्टीट्यूशनल रिस्ट्रिक्शंस भी है। इसका मतलब ये है कि जो कंपनियां डिविडेंड देती है, जो इंस्टीट्यूशनल कंपनीज है या जो ऐसी है जो दूसरी कंपनी के शेयर खरीदती है, वो उसी को प्रेफर करते हैं। नेक्स्ट है नियर डिविडेंड और डिस्टेंट डिविडेंड। इन्होंने ये कहा कि शेयर होल्डर के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे पैसे को रिटेन कर लिया जाए, थ्योरी में इन्होंने आगे एक्सप्लेन किया था, चाहे पैसे को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए। अब ये कहते हैं कि जब शेयर होल्डर के बीच में इनकम डिस्ट्रीब्यूट की जाती है उसको हम नियर डिविडेंड का नाम देते हैं, और जब रिटेन करके उसको फ्यूचर में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा तो उसको हम डिस्टेंस डिविडेंड का नाम देते हैं। तो ऐसा नहीं है कि शेयर होल्डर नियर और डिस्टेंस डिविडेंड दोनों को इक्वलेंट ले, क्योंकि कोई भी है, चाहे हम भी है, तो जो शेयर होल्डर होता है वो नियर डिविडेंड को ज़्यादा प्रेफरेंस देता है comparison as comparison to distant dividend, क्योंकि जो फर्म पैसा रिटेन करेगी उसको फिर किसी प्रोजेक्ट में लगाएगी और उससे जो इनकम होगी वो फ्यूचर में होगी और फ्यूचर जो है वो अनसर्टेन होता है। तो इनकी ये जो अजम्पशन थी वो भी गलत हो जाती है। इंफॉर्मेशन यूटिलिटी ऑफ डिविडेंड, ये कहते हैं कि जो फर्म है ये मान के चल रहे हैं कि जो शेयर होल्डर है उनको फर्म की प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में जो है पूरी इन्फॉर्मेशन रहती है। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक फर्म जो है स्टेबल डिविडेंड पॉलिसी अपनाती है, जैसे इन्होंने कहा था कि परफेक्ट कंपटीशन है, जो शेयर होल्डर है उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन होती है, तो उस पॉइंट को ये लेकर यहाँ पर चल रहे हैं कि उन्हें फर्म की प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में पूरी जो है इंफॉर्मेशन है। और फिर ये भी कहा था कि जो इन्वेस्टर होते हैं, जो शेयर होल्डर होते हैं, वो रैशनली बिहेव करते हैं, यानी कि अपने दिमाग को सोच समझ कर वो यूज़ करते हैं। तो एक फर्म जो कि स्टेबल पॉलिसी अपना रही है, थ्री पर शेयर डिविडेंड देती है, अगर वो उस शेयर डिविडेंड को बढ़ा करके चार रुपये पर शेयर कर देती है तो जो इन्वेस्टर है उनके बीच में ये इन्फॉर्मेशन जाएगी या उनका जो माइंड है वो ये कहेगा कि फर्म की जो अर्निंग है फ्यूचर में वो इम्प्रूव होने वाली है और ऐसे में मार्केट प्राइस पे शेयर के पॉजिटिव इम्पैक्ट जाएगा। तो इन्होंने ये जो कहा था कि फर्म की शेयर के ऊपर कोई या वैल्यू के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं जाता है डिविडेंड पॉलिसी का, ये भी यहाँ पर खारिज हो जाती है। Sale of new share at lower price. फिर इन्होंने कहा जैसे कि पीछे थ्योरी में कि कोई फ्लोटेशन कॉस्ट नहीं है, जबकि ऐसा नहीं होता। जब कोई कंपनी न्यू शेयर मार्केट में निकालती है और ये मान के चल रहा है कि जो न्यू इन्वेस्टर है वो उसी प्राइस पे ले लेंगे, ऐसा जनरली नहीं होता है। अगर पुराने इन्वेस्टर है वो तो ले लेते हैं, बट न्यू इन्वेस्टर को अगर आपको जितना पैसा चाहिए उतना पैसा या शेयर आपको लगता है कि सेल नहीं हो पाएँगे या नहीं हो रहे हैं, तो वहाँ पर मार्केट प्राइस जो है वो कहीं ना कहीं कम करना पड़ता है। और ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि ऐसे में फर्म को अपना जो अर्निंग था उसी को रिटेन करके रखना चाहिए था डिविडेंड की बजाय, और वो फर्म के लिए जो है बेटर ऑप्शन हो सकता था। तो ऊपर वाले जो पॉइंट है वो ये बताते हैं कि जो एम एम अप्रोच में ये माना गया कि ये जो डिविडेंड डिसीजन है ये इररिलेवेंट है, वो जो है प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा नहीं है, रिलेवेंसी होती है डिविडेंड डिसीजन की।